मेरे पिता का शव इस तिरंगे जंडे में लपेटा गया था कि इस जंडे में उनका खून है उस शहीद पिता का अपमान थंसद में किया जाता है उस शहीद के बेटे को आप देश द्रोही कहते हैं और हमें क्या शर्मानी चाहिए, कि हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए इस देश के लिए, क्या एक आदमी है, जो कन्या कुमारी से लेकर 5000 किलो मीटर कश्मीर तक चल के ये रोज रोज कहता है, कि इस देश को एक होना चाहिए, सब को समान दृष्टी से देखना चाहिए, क्या ये आदमी देश का अफमान कर सकता है, एक आदमी का कितना अफमान करोगे, जो सोचता है कि हमें अफमानित करके हमें डराएंगे, हमें धमकाएंगे, वो घलत सोचते हैं, हम डरने वाले नहीं हैं, कॉंग्रेस पार्टी लड़ी इस देश की आजादी के लिए, आज इस देश की आजादी के लिए ही लग रहा गए कि राहूल गांधी ने संसद में वह सवाल उढ़ाए दिन्ता उसके पास जवाब नहीं दे पाते हैं तो पूरी सत्ता को लेकर इस जंता को दबाने की कोशिश करते हैं यह अदानी है कौन कि आपको दिख नहीं रहा है कि आपकी सारी संपत्ती लूटी जा रही है एक आदमी को दी जा रही है वी सो हजारो क्रोड शेल कंपणियों में इनकी है और आप इन पे इंक्वाइरी नहीं कर सकते हैं लगा दो केस मुझे पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सचाई यह है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है मीडिया के साथियों मैं आप से कहना चाहती है मैं जानती हूँ आप पर कितना दबाव है लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज लोगत तंत्री सुप्रे में है यहां पे बैठे हुए मेरे मन में एक पुरानी बात आई 32 साल पुरानी बात है मैं 1991 की बात है मेरे पिता की शव यात्रा तीन मूर्थी भवन से निकल रही थी अपनी वहां के साथ और अपने भाई के साथ हम एक गाड़ी में बैचे थे सामने भारतिय सेना की एक ट्रक थी फूलों से लदी हुई थी उसके उपर मेरे पिता जी का शव था थोड़ी देर काफिला चला पाँच-दस मिन्ट चला फिर राहुल कहने लगे मैं उतरना चाहता हूँ तो मा ने मना किया उस समय सुरक्षा का भी बहुत उठा तो मा ने का नहीं तुम उतर नहीं सकते राहुल ने जिद की नहीं मैं उतरूंगा मैंने मा से का मा उतरने दो राहुल गारी से उतरा उस सेना की ट्रक के पीछे खड़ा होके चलने लगा और तीन मूर्ती से लेके कड़ी धूप में अपने पिता के जनाजे के पीछे पीछे पैदल चलते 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 यहां पहुँचा इस जगे से इस जगे से कुछ चारसो पाचसो गस दूर यहां पर मेरे शहीद पिता के अंतिम संसकार मेरे भाई ने किये सुनिए वो चित्र मेरे दिमाग में अभी भी है मेरे मन में है मेरे पिता का शव इस तिरंगे जंडे में लपेटा गया था इस तिरंगे के नीचे मेरे पिता का शव था और उसके पीछे चलते चलते मेरा भाई यहां आया उस शहीद पिता का अपमान भरी संसद में किया जाता है उस शहीद के बेटे को आप देश द्रोही कहते हैं आप मीर जाफर कहते हैं उसकी आप मा का अपमान करते हैं आपके मंदिरी मेरी माँ का अपमान भरी संसद में करते हैं आपके एक मुख्य मंद्री कहते हैं कि राहूल गान्दि को पता भी नहीं है कि उनका पिता कौन है आपके प्रधान मंत्री भरी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि ये परिवार नहरू नाम को इस्तिमाल क्यों नहीं करता पूरे परिवार का अपमान करते हैं कश्मीरी पड़ित समाज के रिवास का अपमान करते हैं जिसके तहट एक बेटा अपने बाप के मरने पर पगड़ी पहनता है परिवार की परमपरा को आगे बढ़ाता है लेकिन आप पर कोई मुकदमा नहीं होता आपको दो साल की कोई सजा नहीं मिलती आपको जेल की सजा नहीं मिलती आपको संसत से कोई बाहर नहीं निकालता आपको मना नहीं करता कि आठ सालों के लिए आप चुनाओं नहीं लड़ सकते क्यों? मैं पूछना चाहती हूं क्यों? आज तक हम चुप रहे हैं हमारे परिवार का अपमान करते गए करते गए करते गए मेरे भाई ने क्या कहा संसद में वो मोदी जी के पास गए और उनसे गले लगे मेरे भाई ने कहा मैं आपसे नफरत नहीं करता हूँ मेरे दिल में आपके लिए कोई नफरत नहीं है हमारी विचार धारा अलग है लेकिन हमारी नफरत की विचार धारा नहीं है तो मैं पूछना चाहती हूँ एक आदमी का कितना अपमान करोगे कितना अपमान करोगे क्या यही है इस देश की परंपरा आप परिवारवादी कहते हैं तो भगवान राम कौन थे? भगवान राम को बनवास में भेजा गया उन्होंने अपने परिवार अपनी धर्ती के प्रती अपना धर्म निभाया क्या भगवान राम परिवारवादी थे? क्या पांडव परिवारवादी थे? कि वो अपने परिवार की संसकारों के लिए लड़े और हमें क्या शर्मानी चाहिए कि हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए इस देश के लिए कि इस जंडे में उनका खून है इस धर्ती में उनका खून है इस देश के लोक तंत्र को मेरे परिवार के खूनने सीचा है और जो सोचता है जो सोचता है कि हमें अपमानित करके हमें डराएंगे हमें धमकाएंगे जो सोचता है कि तमाम एजन्सियों को लगा कर हम पे चापे मार कर हमसे कुछ भी कर ले हमको हमें डराएंगे वो घलत सुचते हैं हम डरने वाले नहीं हैं हम और मजबूती से लड़ेंगे हम इस देश के लोग तंतर के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है इस देश के लोग तंतर को इसकी नीव कॉंग्रेस पार्टी के महान महापुर्शोने की डाली है कॉंग्रेस पार्टी लड़ी इस देश की अजादी के लिए और आज भी इस देश की अजादी के लिए ही लड़ रही है कभी-कभी मैं सोचती हूँ, मुझे समझ में नहीं आता कि पब्लिक क्या सोच रही है क्या देख नहीं रही है, क्या हो रहा है क्या आपको दिख नहीं रहा है कि आपकी सारी समपत्ती लूटी जा रही है एक आदमी को दी जा रही है गिने चुने उद्योग पत्यों को सब कुछ दिया जा रहा है किसकी संपत्ती है यह राहुल गांदी की संपत्ती है यह आपकी संपत्ती है यह PSU किसके हैं किसके लिए बनाएं गए आपके लिए बनाएं गए जो ऐसे एक के बाद एक इनको बेचे जा रहे हैं दिये जा रहे हैं इसी से तो आपका रोजगार आता है छोटे उद्योगों स छोटे व्यापारियों से आपका रोजगार आता है किसी बड़े अडानी से नहीं आता रोजगार नहीं देते छीन दें आपका रोजगार तो आप समझ क्यों नहीं पा रहे हैं आप गैज के सिलिंडर के लिए 1000 रुपے दे रहे हैं और यहां आपकी सारी नहीं दे पाएं ना धबरा गए और जो अंकारी होते हैं तानाशा होते हैं क्या करते हैं जब सवालों का जवाब नहीं दे पाते हैं तो पूरी सत्ता को लेकर जनता को दबाने की कोशिश करते हैं जो सवाल उठाता है उसको दबाने की कोशिश करते हैं आपने कभी सोचा है आखे खोलिए, आपने कभी सोचा है, कि ये पूरी सरकार, ये सारे मंत्री, ये सारे सांसद, एक आदमी को बचाने की क्यूं इतनी कोशिश कर रहे हैं, इस अडानी में है क्या, कि इसको आप सारी संपती दे रहे हो देश की, वी सो हजारो करोड शेल कंपनियों में इनकी हैं, और आप इन पे इंक्वाइरी नहीं कर सकते, ये अडानी है कौन, कि आप सब उनका नाम उठते ही बखला जाते हैं, और उनको बचाने में लग जाते हैं, देखिए, आप इस देश के देशवासी हैं, ये देश आपका है, ये लड़ाई आपकी है, आज तमाम नौजवान बेरोजगार क्यों हैं, हम इस्तिहार तो देख रहे हैं, होडिंग देख रहे हैं, मदर ओफ डिमोक्रिसी लिखा है, कहते हैं कि हमारी अर्थ के वस्ता बह पेरोजगार नौजवान क्यों दिखते हैं, इतनी महंगाई क्यों हैं, इतनी महंगाई क्यों हैं, क्या आप इतने बड़े काम कर सकते हो, लेकिन इक गैस सिलिंडर का दाम कम नहीं कर सकते हैं, आप छोटे व्यापारियों की मदद नहीं कर सकते हैं, आप रोजगार नहीं बनवा सकते, तो फिर आपकी सरकार किस काम की है, लोगों को दबाने के लिए है, या अडानी जी को आगे बढ़ाने के लिए है, तो आज ये समय आ गया है, कि हमें गंभीरता से सोचना पड़ेगा, ये सरकार पूरी कोशिश करती है, कि आपका ध्यान भटकाया जाए, अब आ कुमारी से कश्मीर तक एक आधमी चला, उसके साथ लाकों लोग चले, क्या पैगाम लेके चला, किस लिए चला, उसके दिल में क्या भावना थी, कि लाकों लोग देश भर से उससे जुड़के चले, समता, एकता की भावना थी, आज आपके सारी मीडिया आपके सारे मंत्री आपके सारे सांसद आपके सारे कारेकरता कह रहे हैं कि राहुल जी ने विदेश जाकर देश का अपमान किया राहुल जी ने एक वर्ग का अपमान किया क्या एक आदमी जो कन्या कुमारी से लेकर 5000 किलो मीटर कश्मीर तक चल के ये रोज रोज कहता है कि इस देश को एक होना चाहिए सब को समान दृष्टी से देखना चाहिए क्या ये आदमी देश का अपमान कर सकता है क्या ये आदमी एक वर्ग का अपमान कर सकता है तो ये आदमी क्या कर रहा है ये आपकी आवाज उठा रहा है ये क्या कह रहा है कह रहा है कि गरीबों को अपना हक दो नौजवानों को अपना हक दो महिलाओं को अपना हक दो यही तो कह रहा है और हक क्या है हक ये है कि जो आपका है वो आपके हाथों में जाना चाहिए किसी बड़े उद्योकवती के हाथ में नहीं जो प्रधान मंत्री जी के मित्र है ये है आपका हक उसी हक की लड़ाई लड़ रहा है तो आप समझे ये एक इंसान की बात नहीं है ये एक राहुल गांदी की बात नहीं है, ये पूरे देश की बात है, जब हम कहते हैं लोकतंत्र को बचाना है, तो हम किस बात की बचाने की कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं हम, लोकतंत्र क्या होता है, खुल के जवाब मांगो, सवाल उठाओ, यही तो लोकतंत्र है, कि आपको को कोई आपती है कोई समस्या है आप किसी के पास जाकर अपना हक मांग सकते हैं आप कह सकते हैं हमारे लिए ये क्यों नहीं किया इतनी महंगाई क्यों है हमारे लिए रोजगार क्यों नहीं बनाएं लेकिन आज यही हक आप से छीना जा रहा है और आपका ध्यार इधर उधर दुनिया के सबसे दो सबसे बड़े जो शिक्षा के संस्थाने वहाँ से पढ़के आए हैं। हारवर्ड और केमरिज की उनकी डिग्री है। केमरिज से उन्होंने एकनॉमिक्स में मास्टर्स डिग्री, एमफिल डिग्री उनको मिली। आप उसको पपू बनाते हैं, पूरे देश भर में आपकी सहायता के साथ मेरे मीडिया के दोस्तों, दिग्री आपने देखी नहीं, सच्चाई आपने देखा नहीं, उनको पपू बना दिया, फिर पता चला कि ये पपू तो यात्रा में निकलाया, और पता चला कि ये तो यह इमानदार भी है, यह सब बातों को समझता भी है, यह जंता के बीच जा रहा है, जंता की समस्याओं को सुन रहा है, और जंता इसके साथ चली जा रही है, तो घबरा गए, घबरा गए कि राहल गांधी ने संसद में वो सवाल उठाए जिनका उनके पास जवाब नहीं क्या किया सुन लीजिए एक तरफ से हसी भी आती है कि एक आदमी को रोकने के लिए इतना सारा करना पड़ा जिस आदमी ने राहुल जी के खिलाफ सूरत में कम्प्लेंट लगाई आपको मालूम है कि पिछले साल उसने खुद के चहरी में जाके बोला इस पे आप स्टे लगा दीजिए एक साल के लिए अपने ही केस पे स्टे लगवाया फिर वापिस कब गए केस खुलवाने के लिए राहुल गांधी के संसद में अडानी के भाषन देने के एक हफ़ते बाद एक हफ़ते बाद वो आदमी वापिस जाता है कहता है केस सुन लीजी अब हम तैयार हैं एक महीने के अंदर अंदर जज कह देते हैं कि राहुल गांधी को दो साल की सजा मिलेगी आपने देखा इस देश में कितने केस हैं कि जेल में दसों साल के लिए पढ़े रहते हैं उनकी सुनवाई नहीं होती ये तो सुनवाई भी फट से हो गई जज्मेंट भी फट से हो गई सजा भी फट से हो गई और आपने कह दिया अगले दिन कि आठ सालों के लिए ये चुनाव नहीं लड़ सकते संसद से बाहर कर देंगे इनको वावा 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 बहुत धहर्य है आप में अरे कायर है कायर है इस देश का प्रधान मंत्री लगा दो केस मुझ पर लगा दो केस मुझ पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सच्चा ही ये है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है अपनी सत्ता के पीछे छुपा हुआ है अहंकारी है और इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है हिंदु धर्म की पुरानी परंपरा है कि अहंकारी राजा को जनता जवाब देती है और इस देश की बहुत पुरानी परंपरा है कि आहंकारी राजा को ये देश पहचानता है मेरे परिवार ने मुझे एक चीज शिखाई है कि ये देश दिल से बोलता है और दिल से सुनता है ये देश सच्चाई को पहचानता है और मैं जानती हूँ कि आज वो दिन है जब से सारा कुछ बदलने लगेगा मेरे मीडियों के साथियों मैं आप से कहना चाहती हूँ बहुत हो गया है बहुत हो गया है मैं जानती हूँ आप पर कितना दबाव है मैं जानती हूँ कि आपको लाइन भेजी जाती है कि आज आपको ये कहना है आज आपको ये लिखना है लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज लोग तंतर खत्रे में है अगर सरकार सवाल उठाने वाले को 8 सालों के लिए संसद से निकाल सकती है अगर कह सकती है कि तुम्हें चुनाओ लड़ने की ही अजासत नही है तो बहुत गरबढ़ है बहुत गलत हो रहा है और ये लोग तंत्र के लिए ठीक नहीं है ये इस देश के लिए ठीक नहीं है जब आप पत्रकार बने शुरू शुरू में जब आप काम के लिए आए तो आपके दिल में भी ये होगी बात कि देश के लिए मैं सचाई बोलूँगा मैं सचाई बोलूँगी आज आप बोल नहीं पा रहे हैं हिम्मत करिए, खड़े हो जाईए आप भी, और जैसे खड़गे जी ने कहा, कि तमाम पार्टियों ने आज अपनी आवाज उठाई है, उनका हम सब धन्यवाद देते हैं, और हम सब को एक होना पड़ेगा, इस लिए होना पड़ेगा, क्योंकि आज ये देश खत्रे में है, आज इस देश की सारी संपत्ती, एक आदमी को सौपी जा रही है, और उस आदमी को बचाने के लिए पूरी सरकार खड़ी हो जाती है, बहुत गलत हो रहा है, अगर आज, मेरे भाईयों और बहनों आप इसको पहचान नहीं पाएंगे, तो इस देश को बहुत खत्रे में डाल देंगे, इसलिए यहां खड़े हुए, महात्मा गांधी जी की समाधी के कुछी गजदूर खड़े हुए, मैं आपको याद दिलाती हूँ, कि कितनों ने इस देश के लिए अपना खून बहाया है, कितनों ने इस देश की धर्ती, इस देश की आजादी के लिए अपना खून बहाया है, यह अफसर हैं यहां, तैनात खड़े हैं, इसी तरह से इनके भाई, सरहत पे खड़े होते हैं हमारे लिए, आज भी अपना खून बहा रहे हैं क्या इसके लिए क्या डानी जी के लिए कि अपने देश के किसान के लिए अपने देश के गरीब के लिए अपने देश के छोटे वियापारियों के लिए महिलाओं के लिए अपने बच्चों के भविश्य के लिए हम सब अपनी जान देने के लिए तयार है तो मैं आपसे आगरे करती हूँ मेरे देशवासियों आखें खोल लो समय आ गया है दरो मत राहुल गांदी के शब्दों में दरो मत इनका सामना करने का समय आ गया है एक जुट हो जाओ सामना करो इस देश की सचाई को भारो इस देश की एकता को बनाए रखो और इस देश को आगे बढ़ाओ जैहिंद जैहिंद जैहिंद